हेलो गाइज अभी मैं आ चुका हूँ हिसार के अंदर तो फ्रेंड्स हिसार के अंदर एक ऐसी जगह है जहाँ पे जिंदल टावर के नाम से एक बहुत बड़ा लंबा टावर है तो उसको आपको दिखाएंगे तो देखते हैं उपर चलके कितना अद्भूद नजारा है उपर से देखने पर कितना एट्रेटिव टाइप का दिखाई दिखता है मैं भी देखूंगा और आपको भी दिखाऊंगा फ्रेंड्स आज का भी लोग काफी मज़ेदार होने वाड़ा है अगर आप मेरे चैनल पहले बार आए तो चैनल को सब्क्राइब करके बैल आइकन चरुदर बालीजिए तो चली आपको पीछे दिखा देते हैं जिंदल टावर कैसा है देखे ये टावर है तो चली इसके उपर लेके चलते हैं और आपको पूरा हिसार कैसा दिखाई देता है उपर से तो फ्रेंड्स आज आपको पूरा दिखाएंगे और पीछे देखोगे तो आपको बहुत पारक है भी और यहां पर एक म्यूजियम भी है तो म्यूजियम के अंदर काफी जो ओल्ड समान है वो यहां पर रखे हैं म्यूजियम के अंदर तो इसका खुलने का समय है तीन बजे तो अभी यह खुल चुका है तो चलिए आपको दिखाते हैं जादा समय ना लेते हुए बजाँ पकड़ लिए कि अला स्पीड में सब्सक्राइब आरा है अच्छा है अच्छा यह दिखा ना पाजीद लागर पागी अम दिखा कुनी अच्छा जाए इस दो लेखे तो मिसारी शाष्ट आओधा जिए आप यह खेरे भाई जारे तो यार कुरह थेख लेखे अधर अधरा आधर जो निचे रेखे लोग ए सुद्सटेब निचे रे चाले टोला कामने तू मैं आओ अज़ आओ पार आओ इस पार आओ आओव आओ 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 दोस्तो कितिना इता ना इता यह तो फूरा डर्रशा लगता तूरा इसार दिखाई देता है, देखो, अगर यह पड़ जया, तो भाई, मिट्टी मलेंद हो जाए, तूरा इसार दिखाई देता है, वाओ, कितना जबरदस्त, दिखाई देता है, उपर से देखो, पूरा इसार दिखाई दे रहा है, चलो मैं साइड में और ले जाता हूं, और उपर सीडिया और है, आप उपर और लेके चलता हूं, अख्यों हम झाय दो कर जातों दो नाच in प्रयों हम स्य अऊंस मैं युमन अगरो सबस्क्रिस सबस्क्रिख अगरत पूरा लोहे का बना है और बहुत ज़्यादा लोहा लगा है यहां से पूरा इसार दिखाई दिता है देखो आपको जूम करके दिखा देखता हूँ यहां पे बहुत ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं दूर दूर से आते हैं सबसे बड़ी बात है इसके अंदर कोई भी किराया नहीं लगता यह जो में गेट है जहां से एंट्री करते हैं आपको और दिखा देता हूँ बाकि इसका पारक भी बहुत बड़ा है और एक चोटा था म्यूजियम भी है तो फ्रेंड से यदि आप खाना चाहो तो आ सकते हो डिस्क्रप्शन में इसकी जो लोकेशन है उसका लिंक मिल जाएगा पारक उपर से कितना पड़िया दिखाई देता है और यहां पर ज़्यादा सोर सराबा होने के कारण मैंने अपनी आवाज नहीं दी क्योंकि वहां पर सुनाई नहीं देता देखो उपर कितने फोटो खिच रहे हैं खैल फिले रहे हैं और उपर जो आप देख रहे हो वो पूरा लोहे का बना है तो फ्रेंड सी आवाज मैंने बाद में दी थे क्योंकि वहां पर बहुत ज़दा सोर सरबा था और वहां पर आवाज में रिकोर्ड नहीं कर पाता देखो यह पूरा जो छत्री टाइप का बना हुआ है सारा लोहे का है और जो नीचे तक देखोगे तो सारा नीचे तक लोहे का है यहाँ पर लिफ्ट के द्वारा आते हैं और लिफ्ट के द्वारा यह नीचे जाते हैं और तीन बज़े इसका खुलने का टाइम है तीन बज़े खुलता है और चलिए में साइड में दिखाता हूँ और उपर फ्रेंट हवा बहुत ठंडी ठंडी चलती रहती है यानि कि बहुत ज़दा तेज मात्रा में हवा चलती है और यह लिफ्ट है यहां से आते जाते हैं तो यह उपर का दुवार है यानि कि उपर लिफ्ट है वहां से आए हैं और अभी हम नीचे जा रहे हैं तो उम्मिद करता हूं दोस्तों आपको छोटा से वीडियो पसंद आएगो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए अगर आप मेरे चैनल पहले बार आए तो चैनल को सब्क्राइब जरूर कर लेजिए तो चलिए दोस् फिर से एक नई वीडियो नई टोपिक के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भारत वंदे मात्रम आपका दिन सुख हो